Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? तैयारी पूरे ज़ोरों शोरों से जारी रहनी चाहिए, ये याद रखना है आपने, ओके? और सेहत का भी ध्यान रखना है अपनी। And this is the eighth lecture, MCQs on current affairs and development issues, UPSC, EPFO, AO, EO के लिए तो इम्पॉर्टेंट है ही, और साथ ही साथ आपके बाकी के यूपीएससी एग्जाम्स के लिए, State services exams के लिए भी इम्पॉर्टेंट रहेगा। ऑलराइट, तो शेयर करना है लेक्चर को जितना हो सके, एनकरेजमेंट मिलता है, ओके। एंड प्रोसेस वही रहेगा दोस्तों, आपके सामने क्वेश्चन आएगा, समझेंगे क्वेश्चन को, फिर आंसर करने की खुद से कोशिश करेंगे। देखो, कोई भी क्वेश्चन कर रहे हो, सिर्फ, अ, मेरी वीडियो के लिए नहीं, अगर कोई और भी वीडियो देख रहे हो यूट्यूब पर या किसी बुक से भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो, इंटरनेट से भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो, सबसे पहले क्वेश्चन को अगर आप तैयारी कर चुके हो, एक बार पढ़ चुके हो चीज़ों को, तो एक बार पहले खुद से क्वेश्चन को करने की कोशिश आपने ज़रूर करनी है। उसके बाद ही सोल्यूशन देखो, क्योंकि उसी से आपको याद रहेगा कि आपने क्या गलती की थी या क्या फैक्ट था जो आपको याद नहीं रहा था, आप भूल गए थे। ठीक है, लेक्चर 8 ये रहेगा आपका। अभी तक 7 लेक्चर देख चुके हैं, 100 लेक्चर्स का टारगेट है current affairs का epfo के लिए, लेकिन ये 100 लेक्चर्स आपके लिए बाकी एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। First question, consider the following statement with respect to private final consumption expenditure. ये टर्म न्यूज में थी, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, इसीलिए इसके ऊपर क्वेश्चन फॉर्म किया है। आप इसको इकोनॉमी में भी रख लो या current affairs या development issues में रख लो, कहीं पे भी रख लो। देखो, इकोनॉमी के तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके current affairs के साथ ही कवर हो जाएंगे। वैसे मैं आप, आपको इकोनॉमी के क्वेश्चंस भी करा रहा हूँ, लेकिन काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके इकोनॉमी के current affairs में आ जाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट कहता है कि, अ, ये जो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, ये वो एक्सपेंडिचर होता है जो रेजिडेंट हाउस होल्ड्स का होता है on final consumption of goods and services made only within the economic territory of the country. सिर्फ देश की इकोनॉमिक टेरिटरी में जो खर्चा रेजिडेंट हाउस होल्ड ने किया है वो इसमें आता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये 56% ऑफ द टोटल जीडीपी होता है, जो ये प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है। आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट में से करेक्ट कौन सा है। करेक्ट इनकरेक्ट का बहुत ज्यादा ध्यान रखेंगे। वन ओनली, टू ओनली, बोथ या फिर नीदर। ठीक है, न्यूज़पेपर में था, इसके ऊपर आर्टिकल्स वगैरह भी आए थे, इसीलिए हमने यहाँ पर ये क्वेश्चन इसको फ्रेम किया है। इकोनॉमी में रख लो या current affairs में रख लो, आपकी मर्जी है। ठीक है, आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन बी। पहला स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर ये जो made only within the economic territory है ना, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। ये ओनली नहीं आना था, with in the economic territory और आउटसाइड इट ऑल्सो। ठीक है, अगर इकोनॉमिक टेरिटरी के बाहर भी अगर रेजिडेंट हाउस होल्ड खर्चा कर रहा है तो भी वो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में इंक्लूड होता है। और दूसरा स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है कि जो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है ये 56% ऑफ द टोटल जीडीपी होता है। ठीक है, तो एक बार सोल्यूशन अगर हम इसका देखने की कोशिश करें किस तरह से डिफाइन किया जाता है, expenditure incurred by the resident households and the non profit institutions. तो ये भी चीज आपने ध्यान में रखनी है। दो, कैटेगरीज इसमें आती हैं, रेजिडेंट हाउस होल्ड आएंगे एक, और दूसरे आपके नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशंस आएंगे। तो ये दोनों इसके अंदर आते हैं। और जो भी ये final goods and consumption, goods and services की कंजम्पशन कर रहे हैं वो आपका इसमें इंक्लूड होता है, whether within the economic territory और आउटसाइड। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद ये जो आपका प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है ये टोटल जीडीपी का 56% होता है इंडिया में। एंड ये प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर क्या इंक्लूड करता है, value of goods and services produced for own use on current account, जो भी अपने यूज के लिए goods and services, final goods and services produce किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट्स आपने याद रखने हैं, इजीली आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व यहां से हो जाएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। ट्रॉपेक्स एक्सरसाइज से रिलेटेड आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है जी। इनकरेक्ट के ऊपर सर्कल लगा लेंगे। सबसे पहले कह रहा है कि ये एक ट्राइलेटरल यानी कि तीन देशों के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है और वो है इंडिया, सिंगापुर और थाईलैंड। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि NSG, BSF, oil handling agencies, airports ये सब भी पार्टिसिपेट करेंगे डिफेंस फोर्सेस के साथ इस एक्सरसाइज में, ठीक है। तो अब आपको कोड बताना है कि कौन सा करेक्ट है। देखो यहां पर लिखा है select the correct answer, correct answer आपको बताना है, लेकिन ऊपर लिखा था स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट है, तो स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट है उसका करेक्ट आंसर, कंफ्यूज नहीं होना। कई बार क्वेश्चन में बच्चा कहता है ये तो क्वेश्चन गलत है, ऊपर उसने इनकरेक्ट लिख दिया, नीचे उसने करेक्ट लिख दिया, इनकरेक्ट के हिसाब से कौन सा करेक्ट है, ठीक है, समझ रहे हो ना क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। अब देखो इनकरेक्ट के हिसाब से कौन सा करेक्ट है, यानी कि कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ट्राइलेटरल एक्सरसाइज नहीं है ये, ये इंडिया की ही अंदर होती है और कोई कंट्री इसमें पार्टिसिपेट नहीं करती, तो पहला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, NSG, BSF, oil handling agency, airport वगैरह ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, तो आंसर इसका ऑप्शन क्या होएगा, ए, क्योंकि आपसे पूछा है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो आंसर यहां पर हो जाएगा आपका ए, ओके। लेकिन यहां पर आंसर क्या लिखा हुआ है, बी, लेकिन आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है इसीलिए आंसर यहां पर ए होगा, तो फंसना नहीं है इसके अंदर। इनकरेक्ट में कौन सा करेक्ट है, ठीक है, इनकरेक्ट होते हुए कौन सा इनमें से ऑप्शन करेक्ट है, ये इसका मतलब है, ठीक है ना। तो one is the incorrect option. Alright, तो ट्रॉपेक्स एक्सरसाइज के बारे में अगर हम देखें, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, theatre level readiness operational exercise, navy conduct करती है हर दो साल में, ठीक है। पिछली लेक्चर में, लेक्चर नंबर सेवन में सी विजिल 2021 के ऊपर क्वेश्चन मैंने कवर किया था, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये दोनों एक्सरसाइज, क्योंकि वो भी इंटर सर्विस थी, उसमें भी सारी इंडिया के कोस्टल स्टेट्स ने पार्टिसिपेट किया था, ये भी इंटर सर्विस है, इसमें Indian army, force, navy, coast guard सब पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। इस साल ट्रॉपेक्स और सी विजिल दोनों को एक साथ कंडक्ट किया गया है।
सी विजिल भी बाइनियल है, दो साल में एक बार होती है। ट्रॉपेक्स भी बाइनियल है, दो साल में एक बार होती है, ठीक है। सी विजिल में मैंने आपको बताया था कि नेवी, एयरफोर्स, इन सारी कंट्रीज ने भी पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, कोस्ट गार्ड, सबने इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ऑलराइट, तो ट्रॉपेक्स और सी विजिल क्योंकि इस बार एक साथ हुए हैं तो ये सब पार्टिसिपेट करेंगे। पहला स्टेटमेंट क्यों गलत था? क्योंकि जो इंडिया, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच में ट्राइलेटरल एक्सरसाइज होती है उसका नाम होता है सिटमेक्स, ये भी आप याद रख सकते हो। S for Singapore, I for India, T for Thailand and max होता है मैरीटाइम एक्सरसाइज, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट इसीलिए गलत था क्योंकि वो ट्रॉपेक्स नहीं है, वो सिटमैक्स है। कई बार क्या होता है सेम साउंडिंग से वर्ड्स होते हैं, इसीलिए हम कंफ्यूज यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। तो exercises, defence exercises current affairs का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपने अच्छे से कवर करना है उनको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, third question. Consider the following statements. Statements given है आपको नेशनल यूथ डे से रिलेटेड और आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो नेशनल यूथ डे पहला स्टेटमेंट कहता है कि कमेमोरेट किया जाता है स्वामी विवेकानंद की बर्थ एनिवर्सरी पर। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि नेशनल यूथ फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता है नेशनल यूथ डे के आसपास और ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करता है आपका ministry of youth affairs and sports. आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, one only, two only, both या neither one nor two. Correct statement आपको बताना है। National youth day, birth anniversary of Swami Vivekananda, national youth festival is organised by ministry of youth affairs and sports. Correct statement आपको जो है वो बताना है यहाँ पर। ऑलराइट, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। नेशनल यूथ डे जो है बर्थ एनिवर्सरी पर सेलिब्रेट होता है और national youth festival youth affairs and sports ministry ही करती है। आपका national youth day every year twelfth January को होता है, डेट आपने याद रखनी है, पूछा जा सकता है, ठीक है। स्वामी विवेकानंद जयंती भी इसको कहते हैं और नेशनल यूथ डे 1984 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। 2021 का जो नेशनल यूथ फेस्टिवल था उसकी थीम क्या थी? युवा उत्साह नए भारत का, ओके। और ट्वेल्थ टू सिक्सटीन जनवरी, ये डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं याद रखने की जरूरत। और ये जो फेस्टिवल है इसको ministry of youth and affairs and sports जो है वो ऑर्गेनाइज करती है, ओके। तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखिएगा। फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Consider the following statements with respect to khadi Prakritik paint. Khadi Prakritik paint से रिलेटेड आपने जो है स्टेटमेंट्स इसमें कंसीडर करने हैं। Okay, so the first statement is the paint uses heavy metals like lead, mercury, arsenic and cadmium to make it eco-friendly and non-toxic. अच्छा जी, खादी प्राकृतिक पेंट। उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट है कि ये पहला अपने आप में एक पेंट है जिसको Khadi and village industry commission ने डेवलप किया है। तीसरा कह रहा है the paint is based on cow dung और इसको ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने भी सर्टिफाई कर दिया। आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Two, one and three, two and three, none of the above. देखो अगर आप थोड़ा सा भी कॉमन सेंस भी इस क्वेश्चन में इस्तेमाल करोगे ना तब भी एक दो स्टेटमेंट्स को तो आप एलिमिनेट कर सकते हो। ऊपर क्या लिखा है? खादी प्राकृतिक पेंट। प्राकृतिक क्या होता है? नेचुरल।
ठीक है। और प्राकृतिक बेसिकली प्रोडक्ट में किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? इको फ्रेंडली या एनवायरनमेंट फ्रेंडली या ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो अगर उसमें लेड, मरकरी, आर्सेनिक, कार्डमियम जैसे हैवी मेटल यूज होंगे जो पॉल्यूटिंग होते हैं, जो हेल्थ के लिए ठीक नहीं होते, तो उसको तो कभी भी प्राकृतिक पेंट नहीं बोला जाएगा, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो मैं उसी आइडिया से एलिमिनेट कर सकता हूँ, ठीक है ना, पहला तो हो ही नहीं सकता करेक्ट आंसर, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट फैक्चुअल है, मेरे को पता होना चाहिए कि किसने डेवलप किया है, अगर नहीं पता तो फिर मैं फंस जाऊंगा। तो दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, केवीआईसी ने इसको डेवलप किया है और इसको सर्टिफाई भी कर दिया है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने, और ये जो पेंट है काउ डंग के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है, तो आंसर यहाँ पर मेरा ऑटोमेटिकली ऑप्शन सी हो जाता है, ठीक है। तो न्यूज में था क्योंकि आपके नितिन गडकरी जो एमएसएमई के मिनिस्टर हैं उन्होंने ये नया पेंट जो है लॉन्च किया था। तो first of its kind product है, एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है, इकोनॉमिक, इको फ्रेंडली है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है, नॉन टॉक्सिक है, तभी इसमें वो सारे हैवी मेटल्स नहीं है जो बाकी पेंट्स में होते हैं। काउ डंग जो है इसका मेन इंग्रेडिएंट है, कॉस्ट इफेक्टिव है, कोई स्मेल नहीं है, कोई ऑडोर नहीं है इसमें। Khadi and village industries commission ने इसको डेवलप किया है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने इसको सर्टिफाई कर दिया है फिट फॉर यूज, ठीक है। और कोई भी हैवी मेटल प्राकृतिक है, नेचुरल है, तो कोई भी हैवी मेटल इसमें नहीं है, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो दिमाग में रखेंगे, थोड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन है पर आ सकता है। चलिए next question, fifth question, consider the following statement with respect to North East Venture Fund. North East Venture Fund से रिलेटेड आपको स्टेटमेंट जो है यहां पर कंसीडर करना है, ओके। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है, it is the first and the only dedicated venture fund for the North East region. पहला है और इकलौता वेंचर फंड है नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि इसको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने लॉन्च किया है in cooperation with the national North Eastern Development Finance Corporation. आपको बताना है दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है जी, वन टू बोथ या फिर नीदर, ओके। तो इस केस में आंसर क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका ऑप्शन ए वन ओनली। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, पहला डेडिकेटेड वेंचर फंड है नॉर्थ ईस्ट रीजन का, पर मिनिस्ट्री यहां पर गलत गिवन है, तो एक बार डिटेल देख लेते हैं, ओके। तो पहला फंड है डेडिकेटेड जो नॉर्थ ईस्ट के लिए बनाया गया है, लेकिन इसको लॉन्च किसने किया है? Ministry of Development of North East Region ने। किसके साथ? North Eastern Development Finance Corporation के साथ, ओके। मेन जो एजेंडा है इस फंड का वो क्या है, ताकि जो नए बिजनेस वेंचर्स हैं और, और जो नए स्किल डेवलपमेंट वाले एरियाज हैं वहां पर पैसा जो है इन्वेस्ट किया जा सके। इस फंड का इनिशियल कॉर्पस हंड्रेड करोड़ का रखा गया है और फंड टारगेट करेगा कि कैसे नए स्टार्टअप्स में और जो यूनिक बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैं उनमें इन्वेस्ट जो है पैसा किया जा सके, उनको सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके नॉर्थ ईस्ट रीजन में, ओके। ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, थोड़े फैक्चुअल से पॉइंट्स हैं, देख लेंगे तो इसको भी आप इजीली कर लेंगे। चलिए sixth question, United Nation Security Council. अभी इंडिया और United Nation Security Council recently January month में काफी ज्यादा न्यूज में थे, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो यूएनएससी से रिलेटेड आपसे सवाल पूछा गया है। सबसे पहला स्टेटमेंट है कि यूएनएससी में पांच परमानेंट और दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं।
दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि पाँच नॉन परमानेंट मेंबर हर साल इलेक्ट होते हैं बाय द जनरल असेंबली दो साल के लिए। हर साल पाँच, दस में से हर साल पाँच सेलेक्ट होते हैं दो साल के लिए। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि India recently non permanent member बना है यूएनएससी का और ये पहली बार हुआ है 2011-12 के बाद। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। फैक्चुअल सा है, देखो क्वेश्चन ज्यादा Current Affairs में ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन आपका, क्योंकि जनवरी में काफी ज्यादा न्यूज में था ये। ओके, तो आंसर इस केस में क्या होगा, देखो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ओके, तो जिस, जिस भी ऑप्शन में बहुत इजी not, और आपसे नॉट करेक्ट पूछा गया कि कौन सा नॉट करेक्ट है, तो पहला तो करेक्ट है, ठीक है, तो पहला करेक्ट है तो ऑप्शन ए नहीं हो सकता। दूसरा क्या कहता है, फाइव नॉन परमानेंट मेंबर, पाँच नॉन परमानेंट मेंबर हर साल इलेक्ट होते हैं और हर मेंबर का टर्म दो साल का होता है। दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, तो दूसरा क्योंकि सही है तो जिसमें टू है वो भी नहीं हो सकता, तो ऑटोमेटिकली आंसर यहाँ पर सी हो जाता है, थ्री ओनली। जो सी ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है, ठीक है। डिटेल एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले यूनाइटेड नेशंस जो चार्टर है, जो यूएन और यूएन की जो बाकी के ऑर्गन्स हैं वो फॉर्म करता है, तो ये यूनाइटेड नेशंस चार्टर के छह मेन ऑर्गन है, ठीक है। उन छह मेन ऑर्गन में से एक यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल भी है। अब कमेंट सेक्शन में आप देखते हैं कौन बता सकता है बाकी के पाँच ऑर्गन, बाकी के पाँच ऑर्गन कौन से हैं यूनाइटेड नेशंस के according to the UN charter. एक तो यूएनएससी हो गया, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है जी। अब यूएनएससी का मेनली काम क्या है कि किस तरह से इंटरनेशनल पीस बनाया जा सके, ठीक है, ताकि जो वर्ल्ड सिक्योरिटी है वो थ्रेटन ना हो। ये जो यूएनएससी है इसमें टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं, पाँच परमानेंट और दस नॉन परमानेंट। पाँच परमानेंट मेंबर कौन से हैं, याद रहना चाहिए, स्टैटिक के फॉर्म में पूछ लेते हैं कई बार। चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूएस, ये पाँच परमानेंट मेंबर हैं, याद रखने हैं। चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और यूएस। और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं। जो ये दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, हर मेंबर दो साल के लिए इलेक्ट होता है और इलेक्ट कौन करता है, जनरल असेंबली। ये भी पता होना चाहिए कि कौन इलेक्ट करता है, जनरल असेंबली इलेक्ट करती है यूएन की, ठीक है। हर साल पाँच नॉन परमानेंट मेंबर जो है इलेक्ट होते हैं, ठीक है, पाँच रिटायर हो जाते हैं, उसकी जगह पाँच आ जाते हैं। हर साल ऐसा होता है, कभी भी ऐसा नहीं है कि दस के दस एक साथ इलेक्ट होंगे या दस के दस एक साथ रिटायर हो रहे हैं। हर साल पाँच इलेक्ट होते हैं और जो पाँच इलेक्ट होते हैं फिर वो दो साल के लिए रहते हैं, ठीक है। और हर रीजन में से इन दस में सीट डिवाइड की गई है, ठीक है। जैसे ये बोल दिया कि पाँच जो हैं out of the ten non permanent members, पाँच अफ्रीका और एशिया से लिए जाएँगे, एक ईस्टर्न यूरोप से लिया जाएगा, दो लैटिन अमेरिका और कैरिबियन कंट्रीज से लिए जाएँगे और दो वेस्टर्न यूरोप और बाकी के जो देश बच गए वहाँ से लिए जाएँगे। तो इसी हिसाब से मेंबर्स इलेक्ट होते हैं, पाँच अफ्रीका और एशिया, एक ईस्टर्न और यूरोपियन कंट्रीज, दो, दो लैटिन अमेरिकन और कैरिबियन कंट्रीज और दो western European and other countries, ठीक है।
ओके, जो रिटायरिंग मेंबर होता है, एक रूल है यहाँ पर, ये रूल नंबर आपको याद करने की जरूरत नहीं है। एक रूल है कि जो मेंबर रिटायर हो गया वो इमीडिएट री इलेक्शन के लिए एलिजिबल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर 2019 में इंडिया रिटायर हो गया, मैं सिर्फ एग्जांपल ले रहा हूं, तो जब 2020 में इलेक्शन हो रहे हैं या 2019 में जब इंडिया रिटायर हो रहा है तब इलेक्शन हो रहा है, तो इंडिया दोबारा से री इलेक्ट नहीं हो सकता साथ के साथ। वो अगले साल के इलेक्शन में री इलेक्ट हो सकता है पर साथ के साथ नहीं हो सकता, ठीक है। इंडिया टोटल 8 बार यूएनएससी का नॉन परमानेंट मेंबर रह चुका है। जो इससे पहले था वो था 2011-12, okay, it will stay on the council for 2 years 2021-22, okay. अब 21 में इलेक्ट हुआ तो 21-22 होगा। अब ये थर्ड स्टेटमेंट गलत क्यों था, एक बार दोबारा से उसके ऊपर चलते हैं। India has entered as a non permanent member of UNSC for the first time during 11-12, कि भाई 2011-12 में पहली बार आया था इंडिया, पर ऐसा नहीं है। पहली बार इंडिया कब आया था ये हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, 1950-51 में पहली बार आ चुका था, ओके। और लास्ट 2011-12 में था, उसके बाद इंडिया अब जाकर के इसका नॉन परमानेंट मेंबर बना है दोबारा से 2021-22 में, ओके। इजी सा सवाल है, ज्यादा कुछ है नहीं, फैक्ट्स हैं, थोड़े से याद कर लोगे, इजीली सॉल्व हो जाएगा। सेवंथ क्वेश्चन देखेंगे, कुछ स्टेटमेंट्स आपको गिवन है। एशियन होबारा बस्टर्ड, ये एंडेमिक होते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, पहला स्टेटमेंट ये बोल रहा है। एंडेमिक का मतलब होता है कि ये इसी रीजन में पाए जाते हैं, एशियन सब कॉन्टिनेंट में ही पाए जाएंगे। Asian houbara bustards are listed as critically endangered, IUCN red list में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ये भी न्यूज में थे, एशियन होबारा बस्टर्ड्स काफी आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे इनके ऊपर न्यूज़पेपर्स में, ठीक है, इसीलिए क्वेश्चन डाला गया है। क्यों थे न्यूज में वो भी बताऊंगा। आंसर इसका क्या होगा, देखो पहला स्टेटमेंट गलत है, ये सिर्फ सब कॉन्टिनेंट में एंडेमिक नहीं है, और दूसरा स्टेटमेंट भी इसका गलत है, आईयूसीएन में क्रिटिकली एंडेंजर्ड नहीं है, वल्नरेबल में आता है। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। सबसे पहले न्यूज में क्यों थे? न्यूज में इसीलिए थे क्योंकि पाकिस्तान सरकार का बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ था। पाकिस्तान सरकार हर साल दुबई की जो रॉयल फैमिली है, दुबई के जो राजा महाराजा लोग होते हैं, उनको लाइसेंस इशू करती है, स्पेशल, स्पेशल लाइसेंस इशू करती है हंटिंग के लिए, ठीक है। शिकार खेलने आते हैं दुबई के लोग पाकिस्तान में स्पेशली, और शिकार किसका किया जाता है? इस होबारा बस्टर्ड का शिकार किया जाता है, जो एक इंटरनेशनली प्रोटेक्टेड बर्ड है। तो पाकिस्तान सरकार स्पेशली लाइसेंस इशू करती है दुबई की रॉयल फैमिली को, इसीलिए इस बार इसका काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, हर साल ही होता है वैसे तो, ठीक है। अब ये जो बस्टर्ड्स हैं लार्ज टेरेस्ट्रियल बर्ड्स हैं, ओके, एंड जो ये एशियन होबारा बस्टर्ड्स हैं ये North East Asia, Central Asia, Middle East, Arabian Peninsula, Sinai desert जो आपका इजिप्ट में है वहां पर भी मिलते हैं। इसीलिए आपका पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि पहला स्टेटमेंट क्या था कि ये एंडेमिक है सब कॉन्टिनेंट को, यानी कि ये सिर्फ सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, पर ऐसा नहीं है, ओके। उसके बाद ये जो हबोरा बस्टर्ड्स हैं ये माइग्रेट करते हैं, स्प्रिंग में ये ब्रीड करते हैं और विंटर्स जो है ये पाकिस्तान में स्पेंड करते हैं। ओके, और उसी समय जो है पाकिस्तान सरकार लाइसेंसेस इशू करती है दुबई रॉयल फैमिली को इनके शिकार के लिए। ओके, और कंजर्वेशन स्टेटस की अगर इसके बात करें तो आईयूसीएन में जो इसका रेड लिस्ट स्टेटस है वो वल्नरेबल है, ना कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड, इसीलिए आपका सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत था। अगर हम साइट्स की बात करें तो साइट्स में ये अपेंडिक्स वन में आता है, और अगर हम सीएमएस जो आपका convention on conservation of migratory species है उसकी बात करें तो उसके केस में ये अपेंडिक्स टू में आता है। तो ये वेरियस कंजर्वेशन स्टेटसेस होते हैं जो वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस पब्लिश करती हैं। ओके, साइट्स और सीएमएस का ना भी याद रहे तो भी कोई इतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन ये आईयूसीएन का रेड लिस्ट स्टेटस इंपॉर्टेंट है, ये पता होना चाहिए। ओके, चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो का। Consider the following statements about Maghi Mela. Maghi Mela से रिलेटेड आपको कुछ स्टेटमेंट्स कंसीडर करनी है। The Maghi Mela is celebrated to commemorate the 46 who sacrificed their life fighting the Mughals. ये बहुत ज्यादा देखो, इसको ये नहीं समझना कि सर ये तो आप बिल्कुल ही रीजनल न्यूज ले आए, ये काफी ज्यादा न्यूज में था क्योंकि आ, किसान जो रिवोल्ट कर रहे हैं, किसान जो विद्रोह कर रहे हैं फार्म रेगुलेशंस का, फार्म रूल्स का दिल्ली बॉर्डर के ऊपर, तो ये काफी ज्यादा न्यूज में हाईलाइट हुआ था माघी मेला उस समय में। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि 46 के सेक्रीफाइस को कमेमोरेट करता है। सेकंड स्टेटमेंट है कि it is celebrated in the month of Magh as per the Bikrami calendar. Correct statement आपको बताना है। ठीक है जी, तो इसमें करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? अगर रेगुलर न्यूज़पेपर फॉलो कर रहे हो तो कुछ मुश्किल नहीं है इस सवाल में। आंसर इस केस में इसका होगा option A, option A one only. ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। ठीक है, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो माघी मेला मुक्तसर पंजाब में मेनली इसको बनाया जाता है हर साल जनवरी के महीने में। ओके, और ये जो मंथ हो, ये जो फेस्टिवल है ये नानक शाही कैलेंडर के हिसाब से माघ के महीने में आता है। आपका क्वेश्चन में क्या गिवन था? विक्रम शाही कैलेंडर, लेकिन ये विक्रमी कैलेंडर नहीं है या विक्रमी कैलेंडर नहीं है। ये कौन सा कैलेंडर होता है? नानक शाही कैलेंडर होता है। नानक शाही कैलेंडर को डिजाइन किसने किया था? एक सिख स्कॉलर है पाल सिंह पुरेवाल, इन्होंने इस कैलेंडर को डिजाइन किया था विक्रमी कैलेंडर की जगह, ताकि गुरुपुरब और बाकी के जो सिख रिलीजन से रिलेटेड फेस्टिवल्स हैं उनकी डेट सेट की जा सके। ठीक है, वैसे विक्रमी कैलेंडर यूज किया जाता था हिंदूज और सिख्स के द्वारा। विक्रमी कैलेंडर जो है किंग विक्रमादित्य के नाम पर ये विक्रमी कैलेंडर जो है, और इसको भारत सरकार ने भी अडॉप्ट किया हुआ है। 57 बीसी में ये स्टार्ट हुआ था। ओके, इसके ऊपर हम ज्यादा नहीं जाएंगे विक्रमादित्य कैलेंडर के ऊपर, क्योंकि एंशिएंट इंडिया UPSC EPFO के एग्जाम में नहीं है स्पेसिफिकली। ठीक है, तो इसको अभी हम यहीं पर छोड़ देंगे। ठीक है, तो माघी जो है सिख कमेमोरेट करते हैं because of the sacrifice that was made by 46 जो गुरु गोबिंद सिंह जी के बिहाफ पे मुगल आर्मी से लड़ रहे थे। ओके, और ये जो माघी है, ये जो लोहड़ी का फेस्टिवल है जो इंडिया में सेलिब्रेट किया जाता है स्पेशली नॉर्थ इंडिया में, उसके साथ कोइंसाइड करता है। ओके, तो ये फैक्चुअल सा क्वेश्चन है। दो इस क्वेश्चन के आने के चांसेस epfo के एग्जाम में काफी कम है, लेकिन फिर भी हमने एक बार ये न्यूज कवर कर ली ताकि अपना कुछ छूटे ना। ठीक है, चलो ऑलराइट, तो यहाँ पर आकर हमारा ये वाला लेक्चर जो है दोस्तों खत्म हो जाता है। आई होप आपको मजा आया होगा और बहुत सी चीज़ें नई सीखने को मिली होंगी। ऑलराइट, एंड किसी को कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो या फिर आप मेल कर सकते हो shikshit at the rate Gmail dot com पर, shikshit at the rate Gmail dot com पर, या फिर आप व्हाट्सएप करो nine zero four one two double four six eight nine पर। व्हाट नंबर देने की एक रिक्वेस्ट होती है कि आप जब व्हाट्सएप करते हो तो आप सीधा कॉल मत किया करो, क्योंकि मैं कॉल्स आपके ऐसे उठा नहीं पाऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं पूरा दिन कॉल उठाता रहूंगा तो और बाकी सारे काम रह जाएंगे। आप मेरे को व्हाट्सएप कर दिया करो, अगर आपको मेरे से कॉल पे बात करनी है मैं आपको कॉल पे खुद टाइम दूंगा या मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा कि कॉल मी नाउ। ठीक है, उस टाइम पे कॉल करो। आप ऐसे ही पूरा दिन, कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं सुबह सात बजे भी फ़ोन आ गया, ठीक है, किसी का कभी रात को दस बजे फ़ोन आ गया, तो वो आप खुद से सोचो ना कि एक इंसान के लिए वो बहुत मुश्किल हो जाता है। क्योंकि मैं ऐसा तो है नहीं कि मैंने कोई बहुत बड़ी सपोर्ट टीम रखी हुई है, मेरे को खुद ही वो सारे कॉल्स उठाने हैं, ये मेरा खुद का नंबर है, ठीक है, तो वो पॉसिबल नहीं है। आप खुद से भी सोच के देखिए कि हर टाइम अगर फ़ोन बजता रहेगा तो फिर वीडियोस कैसे बनेगी, कंटेंट कैसे प्रिपेयर होगा, है ना। तो कॉल आप व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप करो या मेल पे मैसेज ड्रॉप करो, उसके बाद अगर कॉल आपको फ़ोन पे बात करनी है तो मैं आपको टाइम दूंगा, उस टाइम पे कॉल करो, तो वो लॉजिस्टिकली पॉसिबल हो पाएगा। ठीक है, अभी मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो इतने में कम से कम पांच फ़ोन बज गए, तो वो कैसे पॉसिबल है पिक कर पाना। फिर बच्चे नाराज़ हो जाते हैं, फिर मेरे को मैसेजेस आते हैं sir I am deleting your number, तो उसमें अब मैं क्या कर सकता हूँ, है ना। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.